सिद्धं शुद्धं पड़मिय जिणिन्दवर्णेमि चन्दमकलङ्कं गुणरयणभूषणुदयं जीवस्य परुवणं वोच्छम। Gommtsaar Jeev Kand ग्रंथराज के स्वाध्याय में काय मार्गणा का वर्णन चल रहा है। संसार में जो जीवों की काया होती है, उस काया को खोजने के लिए जो मार्गणा है उसका नाम काय मार्गणा कहलाता है। इस काय मार्गणा में वनस्पति कायिक जीवों के बारे में अभी विशेष रूप से बताया जा रहा है। जो वनस्पति कायिक जीव हैं वो साधारण भी होते हैं और प्रत्येक भी होते हैं। कल साधारण जीवों के बारे में उनका कैसे आहार होता है, कैसे उनका एक साथ इंद्रिय, शरीर, आन पान आदि पर्याप्तियों की प्राप्ति होती है, ये सब के बारे में बताया जा चुका है। अब ये जो निगोद जीव हैं, इन निगोद जीवों में दो प्रकार के जीव बताए गए हैं, एक बादर निगोद जीव और एक सूक्ष्म निगोद जीव। ये तो सभी जानते भी हैं और पहले भी बताया जा चुका है कि जो सूक्ष्म जीव होते हैं उन्हें किसी आधार की कोई आवश्यकता नहीं होती है। सूक्ष्म जीव सर्वत्र रह जाते हैं, जल, थल, आकाश, किसी भी आधार के बिना वो रह जाते हैं। तो उन्हें जल के आधार की, थल के आधार की कोई आवश्यकता नहीं है। आकाश में तो सभी जीव रहते ही हैं, तो वह बिना किसी पृथ्वी आदि के आधार से भी वो सूक्ष्म जीव रह सकते हैं। किंतु जो बादर जीव होते हैं उनके लिए आधार की आवश्यकता होती है। पृथ्वी आदि का आधार उनके लिए होता है या किसी भी चीज़ का आधार जिसमें कि उनका अपना निवास, उनके अपने शरीर आदि बनते हैं। इस तरह से जो बादर निगोद जीव हैं उनकी कुछ यहाँ विशेष व्यवस्था बताई जाने वाली है। आगे की जो ये दो गाथाएं हैं, इन दो गाथाओं में एक गाथा तो दार्ष्टान्त के रूप में है और एक गाथा दृष्टांत के रूप में है। 194 और 195, ये दो गाथाओं में यही बताया जाना है कि जो बादर निगोद शरीर होते हैं वो किस आधार से रहते हैं।
उनकी जो संरचना है वो बड़ा ही विचित्र सी है, लेकिन समझने के लिए जो उदाहरण दिया गया है उससे समझ में आसानी से आ जाता है। तो वही यहाँ पढ़ते हैं गाथा नंबर 194। खंधा असंख लोगा अंडर आवास पुल विदेहावी हेठिल्ल जोणि गाओ असंख लोगेण गुड़िद कमा। यहाँ अर्थ में खंद माने स्कंद होता है, ये असंख्य लोक प्रमाण हैं। फिर इसके बाद में अंडर हैं, आवास हैं, पुलवी हैं और देह हैं। ये सभी हेठिल्ल जोड़िगाओ, ये क्रम क्रम से उत्तरोत्तर आगे आगे के ये नामों के अनुसार जब ये चलते हैं तो पिछले पिछले इनके योनि बन जाते हैं। योनि माने उत्पत्ति स्थान बनते चले जाते हैं। हेठिल्ल माने निचले निचले, ये जोड़ीगाओ माने योनियाँ बनती चली जाती हैं और इन्हीं के आधार से अन्य अन्य जो आगे आगे के भेद बताए गए हैं वो उत्पन्न होते चले जाते हैं। और ये सभी असंख्यात लोक से गुणित क्रम के अनुसार ही जानना चाहिए। तो इसमें सबसे पहले लिखा गया है स्कंध। क्या लिखा है? खंदा। खंदा माने स्कंध। फिर उसके बाद में आता है क्रम अंडर, फिर आवास, फिर पुलवी और उसके बाद में देह माने शरीर, जिसे बादर निगोद शरीर इसी को कहा गया है। तो स्कंद का मतलब यहाँ पर वो स्कंद नहीं है जो अभी तक आपने सुन रखा है, है ना, कि अड़वह स्कंधाश्च, ऐसा जो सूत्र आपने सुन रखा है तत्वार्थ सूत्र में, ये वो स्कंद नहीं है। यहाँ स्कंद का मतलब है जो प्रतिष्ठित प्रत्येक जीव के शरीर हैं या प्रतिष्ठित प्रत्येक जो जीव हैं उनको यहाँ पर स्कंद के रूप में कहा गया है। किसको? हाँ, जो प्रत्येक जीव हैं, क्योंकि ये जो बादर निगोद जीवों का आधार बताया जा रहा है कि ये किस आधार पर रहते हैं, तो बादर निगोद जीव जो है वो प्रतिष्ठित प्रत्येक शरीर के आधार से रहेंगे। तो जो प्रतिष्ठित प्रत्येक जीव जो शरीर हैं उन्हीं को यहाँ पर स्कंद कहा जा रहा है, है ना। असंख्य लोगा माने वो स्कंद जो है वो असंख्यात लोक प्रमाण है, है ना। यानी एक लोक के जो प्रदेश होते हैं उन प्रदेशों को मान करके उसको असंख्यात से गुणा करने पर वह असंख्यात लोक प्रमाण वह प्रतिष्ठित जो प्रत्येक जीवों का होना है वो असंख्यात लोक प्रमाण है, है ना। तो ऐसे ये प्रतिष्ठित प्रत्येक जीव, चूंकि ये भी आपको बताया गया है कि प्रत्येक जीव दो प्रकार के हैं, एक प्रतिष्ठित और एक अप्रतिष्ठित। तो प्रतिष्ठित का मतलब जो निगोद जीवों से जो प्रतिष्ठित हों, स्थित हों, निगोद जीवों से जो सहित हों, उनको बोलते हैं प्रतिष्ठित सप्रतिष्ठित। हम्म, प्रतिष्ठित अथवा सप्रतिष्ठित। तो वह जो प्रतिष्ठित प्रत्येक जीव होते हैं, पहले तो उनके शरीर की बात है, हम्म, वो सभी यहाँ पर स्कंद के रूप में स्वीकार किए गए हैं। फिर उसके अंदर अंडर होते हैं, है ना। अंडर वैसे तो ये प्राकृत का शब्द है, अब इंग्लिश में भी अंडर माने नीचे ही होता है। तो उस शरीर के अंडर, है ना, उसके अंदर, हम्म, अंदर से अंडर बनता है। तो ये उसी में इनकी एक संज्ञा दी गई, ये भी प्रत्येक शरीर जीवों का ही एक अवयव कहलाएगा। जो अंडर हैं ये क्या हैं, ये भी प्रत्येक शरीर जीवों के अवयव हैं। तो ऐसे ये अंडर अब इसमें असंख्यात लोक से गुणित करके, यानी कि जितने स्कंद हैं उनसे भी असंख्यात लोक से गुणित करेंगे तो उतने उसमें अंडर हैं, है ना। फिर उस अंडर के भी अंदर आवास हैं, उनको भी जितने अंडर हैं उससे असंख्यात लोक से गुणा करने पर उतने उससे असंख्यात गुणे आवास आएंगे। फिर आवास के भी अंदर पुलवियां हैं, उनको भी आवास जितने हैं उनसे भी असंख्यात गुणे, असंख्यात लोक से गुणा करने पर जो संख्या आएगी उतनी तो हो गई पुलवियां। और फिर उन पुलवियों से भी असंख्यात गुणे शरीर हैं। ये शरीर कौन से? जो बादर निगोदों के शरीर हैं वो ये शरीर हैं। ये भी पुलवियों में असंख्यात लोक से गुणा करने पर ये शरीरों की संख्या आ जाएगी। तो इतनी संज्ञाएं आपको, इतने नाम आपको याद रखने पड़ेंगे। बादर निगोद शरीर कहाँ प्रतिष्ठित होते हैं, बादर निगोद शरीर कहाँ होते हैं, तो पहले तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एक हो गया स्कंद, उसके अंदर अंडर, फिर उसमें भी आवास, फिर उसके अंदर पुलवी, तब जाकर के बादर निगोद शरीर का यह स्थान बनता है। समझ आ रहा? तो ये जो है पांचवें नंबर पर जाकर के ये बादर निगोद जीवों का शरीर बताए गए। ये शरीर जो होते हैं इनके इस तरह से यहाँ पर इनकी रचना का ये क्रम बताया गया है। अब इसी चीज को समझाने के लिए एक उदाहरण दिया गया है, अच्छा इंटरेस्टिंग उदाहरण है, समझ में आ जाएगा। पढ़ते हैं गाथा नंबर 195। जम्बूदीवं भरहो कौशल सागेद तघराइम वा खंधंडर आवासा पुलवि शरीराणि देठंता। ये जम्बूद्वीप भर माने भरत क्षेत्र जो बोलते हैं वो, कौशल देश, साकेत माने होता है अयोध्या, और फिर उसमें रहने वाले घर, वा माने उसके समान। खंड, अंडर, आवास, पुलवी और शरीर, इनको ये दृष्टांत, दिठंता माने इनके ये दृष्टांत जानना। हम्म, क्या बताया जा रहा है? जैसे जम्बू द्वीप अनेक द्वीपों में एक द्वीप है जम्बू द्वीप। हम्म, जम्बू द्वीप में अनेक क्षेत्र हैं, लेकिन हमें एक क्षेत्र लेना है भरत क्षेत्र। भरत क्षेत्र में एक अनेक प्रदेश हैं, लेकिन हमें एक प्रदेश लेना है, कौन सा? कौशल प्रदेश। फिर उस प्रदेश में भी अनेक नगरियां हैं, उनमें से एक नगरी लेना है साकेत माने अयोध्या। और फिर उस अयोध्या में जितने घर बने हुए हैं उन सब घरों को ग्रहण कर लेना है। समझ आ रहा है? इसी तरीके से स्कंद, अंडर, आवास और पुलवी शरीरों की व्यवस्था जानना है ना। तो जम्बू द्वीप तो हो गया स्कंद की तरह, हम्म, भरत क्षेत्र हो गया अंडर की तरह, आवास हो गया कौशल देश की तरह, और पुलवियां हो गई अयोध्या नगरी की तरह, और शरीर हो गए उन घरों की तरह, है ना। तो इस तरह से जानकर के इस दृष्टांत से इतना समझ लेना कि इसी तरह से ये स्कंद, अंडर, आवास और पुलवी शरीरों की व्यवस्था भी एक के अंदर एक, एक के अंदर एक इस तरह से बनी हुई है। और इनका जो क्रम बताया गया है वो यही है, असंख्यात लोक से गुणित क्रम के अनुसार ये जानना, क्योंकि जम्बूद्वीप की संख्या से भरत क्षेत्र की संख्या तो अधिक ही होगी, जम्बूद्वीप तो एक ही है। और भरत क्षेत्र में भी अनेक तरह के प्रदेश होंगे, प्रांत होंगे, तो उनमें केवल एक कौशल देश लेना है तो संख्या तो बहुत सारी होगी। तो इस तरह से अंदर अंदर जिस तरह से संख्या बढ़ती चली जाती है, ऐसे ही इनकी संख्या को असंख्यात गुणित क्रम से बढ़ा हुआ जानना, ये दृष्टांत सामान्य तरीके से केवल आपको एक के अंदर एक, एक के अंदर एक, एक के अंदर एक, इस तरह की रचना को समझाने के लिए है। इस दृष्टांत को इसीलिए एक देश दृष्टांत कहा जाता है। सर्वथा इसी के ऊपर लगाने मत बैठ जाना कि ऐसे तो हम कहें कि जम्बू द्वीप के अंदर जितने प्रदेश हैं या जितने नगर हैं वो तो सब एक ही द्वीप में जितने नगर हैं उतने नगर हो गए, ऐसा मत समझना, बल्कि ये समझना कि द्वीप के अंदर जिस तरह से क्षेत्र की संख्या अधिक होती है, क्षेत्रों में भी फिर प्रदेशों की संख्या उससे अधिक होगी, प्रदेशों में भी नगरियों की संख्या अधिक होगी, नगरियों में भी घरों की संख्या अधिक होगी, ऐसे उसकी संख्या के अधिक क्रम को जानने के लिए केवल दृष्टांत लेना। तो जब भी कभी दृष्टांत दिया जाता है तो किस अपेक्षा से दिया जा रहा है ये जानना जरूरी होता है, नहीं तो आप दृष्टांत को ही जो है गलत तरीके से अगर लगाएंगे तो आप कभी भी दाष्टान्त को समझ नहीं पाएंगे। इसलिए दृष्टांत को एक देश कहा जाता है, माने जिस अपेक्षा से वो दृष्टांत बताया जा रहा है उसी अपेक्षा से वो दृष्टांत जानना है ना। जैसे किसी से कह दिया भैया इसका मुख तो चंद्रमा के समान है, क्या कह दिया है ना, शशि मुख उनहारी, है ना, भगवान शांतिनाथ का मुख भी शशि मुख उनहारी है, शशि माने चंद्रमा, तो चंद्रमा के समान भगवान का मुख है, तो भगवान का मुख चंद्रमा के समान है, तो अब उससे क्या समझना, क्या चंद्रमा के समान भगवान का मुख गोल गोल है कि चंद्रमा के समान, जैसे चंद्रमा को हम प्रकाश से भरा हुआ सफ़ेद सफ़ेद देखते हैं कि वैसा सफ़ेद सफ़ेद है कि चंद्रमा में हमें एक अंदर कलंक सा दिखाई देता है, चिन्ह दिखाई देता है कि वैसा है, क्या है, क्या मतलब है चंद्रमा के समान कहने का मतलब? जैसे चंद्रमा देखने में सुंदर लगता है, उसको देखने के बाद भी आंखों में शीतलता रहती है, जैसे वो अपने आप में सेल्फ लाइटेड रहता है, वैसे ही भगवान का या किसी का मुख भी जो है अपने आप में बिना क्रीम पाउडर के लाइटेड है, ये कहने का मतलब है सुंदर है, है ना, आंखों के लिए प्रिय है, उसे नेत्र प्रिय बोला जाता है। तो बस इतना ही मतलब है। अब तुम कहो कि नहीं वो भी चंद्रमा के समान सुंदर बोला था तो वो भी वैसे सफेद सफेद दिखता होगा, है? तो उसको तो कोई देखने ही नहीं जाएगा। तो ऐसा नहीं है, दृष्टांत इसीलिए एक देश कहा जाता है, है ना। अब तुम कहो कि नहीं वो तो फिर उसका मुंह ऐसा नहीं हो सकता, वो तो चंद्रमा की तरह बिल्कुल गोल ही गोल होना चाहिए, जब आपने चंद्रमा की उपमा दी है तो उसकी गोलाई के लिए चंद्रमा की उपमा नहीं है। चंद्रमा की उपमा सिर्फ और सिर्फ सुंदरता बताने के लिए है ना, जो स्वयं अपने आप में अच्छा सुंदर है इसलिए वो चंद्रमा के समान सुंदर कहा जाता है। तो ये उपमाएं लगाना भी सीख लेना पड़ेगी आप लोगों को, है ना, अन्यथा कई लोग तो दृष्टांतों के ही आ, कुछ ना कुछ अर्थ निकाल करके और अपने तरीके से कुछ ना कुछ जो हमें प्रमेय बताया जाना है उसका कुछ से भी उसके साथ में कंपेयर करके कुछ का कुछ सोचने लग जाते हैं। तो इस तरह से ये जो व्यवस्था है ये कहाँ तक पहुँच गई? शरीरों तक पहुँच गई। यानी बादर निगोद जीवों के जो शरीर हैं ये इतने असंख्यात लोक प्रमाण गुणित होते होते इतने असंख्यात प्रमाण ये शरीर हैं। अब इन शरीरों में जो जीव रहते हैं, शरीरों में कौन रहेगा? जीव रहते हैं ना। तो बादर निगोद के जो शरीर हैं उन शरीरों में रहने वाले जो जीव हैं उन जीवों की संख्या, क्योंकि ये आपको कल बताया जा चुका था कि अनंत जीवों का एक शरीर बताया था ना। साधारण जो निगोद जीव हैं वो सभी साधारण शरीर हैं और सभी साधारण शरीरों का एक ही स्वभाव है कि सभी जो है अनंत जीवों का एक शरीर होता है, इसीलिए हम उसको साधारण शरीर कहते हैं। तो यहां पर अब वही बताया जाना है कि जो ये शरीर बन रहे होते हैं इन शरीरों में जीव जो रहते हैं वो जीवों की संख्या कितनी है, है ना। मतलब कि ये शरीर तो बहुत सारे बन गए, असंख्यात लोक प्रमाण ये शरीर हो गए, असंख्यात लोक असंख्यात लोक से गुणित करते करते। अब ये जो शरीर हैं इन शरीरों में कितने जीव रहेंगे, तो यहाँ एक शरीर में कितने जीव होंगे उसकी संख्या बताई जा रही है। फिर उसमें आप अपने आप, है ना, जितने शरीर हैं उनसे उसको मल्टीप्लाई करके अपना आंसर ले आना। समझ आ रहा है? तो उसको बताने के लिए आगे की गाथा आ रही है। एक निगोद शरीरे जीवादव्वपमाणदो दिट्ठा सिद्धे ही अनंत गुणा सब्बेण वितीद कालेन। हाँ, क्या कहते हैं? एक निगोद शरीर, यानी एक निगोद के शरीर में या एक निगोद शरीर में, है ना, एक निगोद शरीर में, ऐसा अर्थ लेना, एक निगोद शरीर में जीवा माने बहुत सारे जो जीव हैं, इसलिए यहाँ बहुवचन का प्रयोग किया, वो जीव दब्ब प्रमाण दो, यानी द्रव्य के प्रमाण से, द्रव्य की अपेक्षा से, दिट्ठा माने देखे गए हैं। कहाँ देखे गए हैं? किन्ने देखे हैं? दिट्ठा से ही समझ लेना है आपको, किसने देखे हैं? आपने देखे हैं कि हमने देखे हैं? <laughs> किसने देखे हैं? सर्वज्ञ भगवान ने अपने केवल ज्ञान में देखे हैं। क्या देखे हैं? सिद्धे ही अनंत गुणा, जितना सिद्ध जीव हैं उनसे अनंत गुणे जीव देखे हैं। सुन रहे हैं? और सव्वेण वितीत कालेन, जितना भी अतीत काल हुआ है उससे भी अनंत गुणा देखे हैं उन्होंने।
दो तरीके की यह अपेक्षा बताई गई है। इसे हम ऐसा समझ सकते हैं कि जो भी हमें प्रमाण जानने में आता है या हमें संख्या जो भी बताई जाती है वो हमें अपेक्षा से ही बताई जाती है। यानी द्रव्य की अपेक्षा से बताना, क्षेत्र की अपेक्षा से बताना, काल की अपेक्षा से बताना और भाव की अपेक्षा से बताना, है ना। तो द्रव्य की अपेक्षा से भी संख्या बताई जाएगी तो कोई द्रव्य लेकर के बताया जाएगा। द्रव्य माने कोई जीवादि पदार्थों की संख्या, उसकी अपेक्षा से संख्या बताई जाएगी। क्षेत्र की अपेक्षा से जब बताया जाएगा तो हमें लोकाकाश की अपेक्षा से या आकाश की अपेक्षा से बताया जाएगा तो क्षेत्र की अपेक्षा से वो संख्या कहलाती है, है ना। तो संख्या में ये चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती हैं। संख्या किसी भी अपेक्षा से बताई जा सकती है, क्योंकि आपके लिए सभी प्रकार की मार्गणाओं में संख्या भी आती है, तो संख्या बताने के लिए हम कुछ ना कुछ सहारा इन्हीं चीज़ों का लेते हैं, या तो द्रव्य की अपेक्षा से, या क्षेत्र की अपेक्षा से, या काल की अपेक्षा से। काल माने अतीत काल में जितने समय हो चुके हैं या अतीत काल जितना है उसकी अपेक्षा से, है ना, या अनंत काल जो आगे आएगा उसकी अपेक्षा से, काल की अपेक्षा से भी हो सकता है। काल में अवसर्पणी उत्सर्पणी काल भी आ सकता है। अगर कोई संख्या कम होगी, सीमित होगी, तो उत्सर्पणी अवसर्पणी काल से भी किसी संख्या को नापा जाता है, है ना। तो इस तरह से जब कहीं पर आपको लिखा हुआ मिले कि वो संख्या असंख्यात उत्सर्पणी अवसर्पणी काल के बराबर है, तो वो काल की अपेक्षा से संख्या बताई गई। जब आपसे कहा जाता है कि ये लोकाकाश से भी, है ना, जो प्रदेश हैं उनसे भी जो है असंख्यात गुणी है या असंख्यात लोक प्रमाण है, तो ये क्षेत्र की अपेक्षा से संख्या बताई जाती है, है ना। और भाव की अपेक्षा से बताई जाती है, जैसे केवल ज्ञान के जो अनंत अविभागी प्रतिच्छेद हैं उनसे अगर कंपेयर किया जाएगा तो वो कहलाएगी भाव की अपेक्षा से। अथवा अवधि ज्ञान आदि के द्वारा जो हमें पदार्थ दिखाई देते हैं या अवधि ज्ञान के भी जो अविभागी प्रतिच्छेद होते हैं, माने जो शक्ति अंश होते हैं वो जितना प्रकट हो चुके होते हैं वो अनंत संख्या में होते हैं, अगर उसको भी हम देख करके बताएंगे, उसकी अपेक्षा से बताएंगे, तो भावों की अपेक्षा से अलग तरह से संख्या बताई जाती है। तो इस तरह से द्रव्य, क्षेत्र, काल और भाव, चार तरह से हमें कुछ ना कुछ संख्या का ज्ञान कराया जाता है। तो यहाँ पर आपको एक तरह से देखा जाए तो नीचे की लाइन में दो चीजें बताई गई हैं। एक तो लिखा है सिद्धों से अनंत गुणा। क्या है सिद्धों से अनंत गुणा? एक निगोद शरीर में रहने वाले जीव कितने हैं? जितने सिद्ध हो चुके हैं समझ आ रहा है? उनसे भी अनंत गुणे जीव एक निगोद शरीर में रहते हैं। अभी हमने जब आपको ऊपर बताया था तो अभी उसमें क्या बताया था? शरीर बताए थे। कितने शरीर थे वो? असंख्यात लोक से गुणित होते होते गुणित होते होते अंत में जो शरीर आए थे वो असंख्यात जो शरीर हैं, उनमें से एक निगोद शरीर लेना और एक निगोद शरीर में कितने जीव जानना? जितने सिद्ध हो चुके हैं उनसे अनंत गुणे जीव एक निगोद शरीर में रहते हैं। यानी कि जो आपको कल भी बताया था कि साधारण शरीर अनंत जीवों के पिंड का नाम है, तो अनंत जीवों का एक शरीर, तो वो अनंत जीव कितने हैं? अनंत तो बहुत सारी चीजें होती हैं लोग, अनंत तो आकाश के प्रदेशों की भी संख्या है, अनंत तो सिद्ध जीवों की भी संख्या है, है ना, और अनंत जो है वो जो निगोद जीव है उनकी भी संख्या है। तो अनंत को अनंत से ही कंपेयर किया जा रहा है, इसलिए यहां पर बताया जा रहा है कि जो सिद्ध जीव हैं उनसे भी अनंत गुणे जीव एक निगोद शरीर में रहते हैं। अच्छे ढंग से दिमाग में बिठा लो। अब ऐसे निगोद शरीर कितने हैं? तो वो असंख्यात लोक प्रमाण समझ लो, असंख्यात लोकों से गुणित करते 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 स्कंद से लेकर के जो संख्या असंख्यात से गुणित करते करते चल रही थी आ रही थी, उतने असंख्यात लोक प्रमाण जो शरीर हैं उनमें से एक शरीर के जीवों की संख्या बताई जा रही है। सुन रहे हैं? और जब एक निगोद शरीर में इतने जीव हैं तो जो अभी तक जितने भी सिद्ध बने हैं वो भी जो है एक निगोद शरीर में रहने वाले जीवों के बराबर सिद्ध भी नहीं बने, उनके भी सिद्धों से भी अनंत गुणे जीव उसमें रह रहे हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि एक निगोद जीव, एक निगोद शरीर में रहने वाले जीवों की संख्या इतनी अधिक है कि सिद्ध भी अभी उसके बराबर उनकी संख्या भी नहीं बन पाई, न अभी बन पाई और न आगे बनेगी। समझ रहे हैं? ये जो गणित है, ये जो आपके लिए सिद्धांत बताया जा रहा है, ये सिद्धांत आज भी ऐसा ही है। चौबीसी असंख्यात जो बीत गई तब भी तीर्थंकरों ने बताया, तब भी यही सिद्धांत था, और आगे भी असंख्याती चौबीसी बीतने के बाद अनंत काल के बाद भी सिद्धांत यही रहेगा। समझ आ रहा है? ये सिद्धांत कभी भी बदलता नहीं। अनंत जीव अनंत काल पहले भी मोक्ष चले गए, अनंतों की संख्या अनंत गुणी बढ़ भी गई तो भी वो अनंतों की संख्या उतनी ही अनंत रहेगी जितनी अनंत यहां बताई जा रही है। और ये जो एक फिगर बनी हुई है कंपेयर करने के लिए कि सिद्धों से अनंत गुणे जीव एक निगोद शरीर में रहते हैं, ये हमेशा ऐसा ही सिद्धांत रहेगा।
आगे भी अनंत चौबीसी बीतने के बाद, अनंत काल बीतने के बावजूद भी इस संख्या में कोई भी बाल बराबर भी अंतर नहीं आएगा। समझ में आ रहा है? हाँ। अब आप कहोगे ऐसा कैसे? तो ये स्थायी सिद्धांत इसी को बोलते हैं। इसी को जो है एक तरह से अनंत की संख्या को अभी आपको केवल बताया जा रहा है तुलनात्मक रूप से, आगे बताया जाएगा कि अनंत भी इसी तरीके का अनंत कहलाता है जिसमें कभी कोई अंतर पड़े ही ना। तो वही संख्या यहां पर अगर हम अतीत काल की अपेक्षा से देखें तो अतीत काल को भी हम क्या बोलते हैं? अनंत काल है। अतीत को बोलते हैं ना, हमने अनंत काल बिता दिया संसार में। अतीत काल जो हमारा पास्ट टाइम था वो भी कितना है? वो भी अनंत काल है। तो काल की अपेक्षा से देखेंगे तो जितना अनंत काल है उससे भी अनंत गुणे जीव एक निगोश शरीर में रहते हैं। तो यहां हम दो अपेक्षाओं से समझ सकते हैं। द्रव्य की अपेक्षा से भी अनंत गुणा बताया है और काल की अपेक्षा से भी बताया है। द्रव्य की अपेक्षा से सिद्धों से अनंत गुणा जानना और काल की अपेक्षा से सभी अतीत काल के समयों से भी अनंत गुणा जानना। अब ये भी गणित हमेशा ऐसा ही रहेगा। एक और अच्छी चीज मिलती है कि अतीत काल से अनागत काल अधिक होता है। समझ आ रहा है? मतलब जो अतीत बीता है, <laughs> वैसे काल का कोई अंत नहीं है, कोई और और छोर नहीं है, लेकिन फिर भी जहां आप किसी भी क्षण अपने आप को प्रेजेंट करेंगे तो उस प्रेजेंट को उसी समय पर अगर हम कांस्टेंट करें क्षण भर के लिए, तो उससे जो अतीत काल है और आगे जो अनंत काल है वो काल में भी देखेंगे तो अतीत काल से भी अनंत काल अधिक होता है। तो अतीत काल भी अनंत है और अनागत काल भी अनंत है, लेकिन अतीत से अनागत वाला काल अधिक है। फ्यूचर का टाइम ज्यादा है पास्ट के टाइम से। समझ आ रहा है? अब उसी फ्यूचर के टाइम में भी हम देखें, कितना भी हम आगे पहुंच जाएं, तब भी ये जो सिद्धांत है वो यही रहेगा। कहीं भी किसी भी क्षण आप जाकर के खड़े होंगे अनंत काल के बाद, अनंतों चौबीसियों के बीतने, संख्या चौबीसियों के बीतने के बावजूद भी, तो भी ये सिद्धांत यही रहेगा, क्योंकि जो भी जीव सिद्ध बनते जाएंगे उन सिद्धों के बनने के बावजूद भी इस अनंत संख्या में बादर निगोद का कोई भी शरीर खाली नहीं होने वाला है। समझ आ रहा है? उसमें कोई जीवों की कमी नहीं आने वाली। और वहां जो सिद्ध बढ़ेंगे उन सिद्धों की संख्या भी उतनी ही रहेगी, और उस सिद्धों की संख्या में कभी भी इतनी वृद्धि नहीं हो जाएगी कि वो संख्या एक निगोद शरीर में रहने वाले जीवों के बराबर हो जाए या उससे अधिक हो जाए, ये कभी नहीं होगा।
सुनने में आ रहा है, समझने में आ रहा है? हाँ, ये शाश्वत सिद्धांत उसी को बोलते हैं। समझ आ रहा है? ये शाश्वत सिद्धांत इसीलिए कहलाते हैं, कोई भी तीर्थंकर हैं उपदेश इसी रूप में देंगे और यही हमेशा बना रहेगा। अब आप समझें कि इतना जो जीवों का ये पिंड है जिसमें एक निगोद शरीर में इतने जीव हैं कि वो उतने भी जीव अभी तक न मोक्ष गए हैं और न कभी अनंत काल में वो जीव उतने बराबर भी मोक्ष जा पाएंगे। एक शरीर के बराबर भी जीव मोक्ष नहीं जा पा रहे हैं तो कितने शरीर हैं? असंख्यात लोक प्रमाण जो शरीर हैं वो निगोद जीवों के शरीरों में तो अनंत अनंत जीव हैं, वो तो कभी भी किसी का भी कभी भी कोई शरीर खाली होने वाला नहीं है। मतलब ये है संसार में जीवों की संख्या भी इतनी ही रहेगी और कहने के लिए जो अनंत है वो अनंत ही रहेगी, मोक्ष में जाने वाले जीवों की संख्या भी अनंत ही रहेगी। अनंत काल में जीव मोक्ष अनंत चले भी जाएंगे तो भी उनकी गणना में कोई आपस में कंपेयर करने से गणित में कोई अंतर आने वाला नहीं है, वो उतना का उतना ही रहेगा। हम्म, ये समझने की बात है। क्योंकि यहां पर एक और अब आगे गाथा दे करके बताया जा रहा है, गाथा नंबर है ना 197, अत्थि अनंता जीवा जेहिण पत्तो तसाण परिणामो भावकलंक सुपौरा निगोदवासं न मुञ्चन्ति। हम्म, यहाँ कहते हैं अत्थि माने हैं, अनंता जीवा अनंत जीव हैं, जेहि न पत्तो जिन्होंने प्राप्त नहीं किया, तसाण परिणामो त्रसों का परिणाम माने त्रस पर्याय त्रसों का भाव, भाव कलंक सुपौरा भाव कलंक की बहुत प्रचुरता होने से निगोदवासम न मुंचंती, वे जीव कभी निगोदवास को नहीं छोड़ते हैं, है ना। अब यहाँ पर जो निगोद में ही हमेशा रहते हैं ऐसे नित्य निगोद जीवों का एक थोड़ा सा स्वरूप बताया जा रहा है। हम्म, क्या कहा जा रहा है? अनंत जीव हैं वो, एक निगोद शरीर में जीव कितने हैं? अनंत हैं, और ऐसे सभी शरीरों में भी मिलाकर के अनंत जीव हैं। उन अनंत जीवों ने ऐसे जीव हैं उनमें जो कभी भी त्रसों की पर्याय को प्राप्त नहीं हुए, यानी जिन्होंने कभी दो इंद्री, तीन इंद्री, चार इंद्री आदि कोई त्रस पर्याय भी प्राप्त नहीं की। उसका कारण क्या है कि उनके भावों में कलंक की इतनी प्रचुरता रहती है, उतने भाव इतने अधिक कलंकित रहते हैं।
उनकी लेश्या इतनी अधिक खराब होती है, इतनी दुर्लेश्या कही जाती है, जिसके कारण से वो अपने परिणामों से अन्य किसी भी पर्याय की आयु का बंध नहीं कर पाते और वह निगोदवास को नहीं छोड़ पाते हैं, है ना। ये इस गाथा का अर्थ है। इसकी डिटेल थोड़ी सी आपको बाद में बताई जाएगी और आगे का विषय बाद में बताया जाएगा।